Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं जिला प्रशासन। लास्ट वीडियो हमने राजस्थान के जिले से संबंधित किया था, जिसमें हमने सात संभाग, तैतीस जिला परिषदें, तीन सौ बावन पंचायत समितियां, दस नगर निगम, चौंतीस नगर परिषद, ठीक है, और हमने नगर पालिका एक सौ बावन पढ़ी थी। और उसके अलावा हमने जो दस नगर निगम की ट्रिक याद भी की थी और हमने मानचित्र के माध्यम से भी समझने की कोशिश की थी। आज हम करने वाले हैं जिला प्रशासन की, कैसे एक जिले में जो प्रशासनिक इकाइयां हैं वो कार्य करती हैं। जिला प्रशासन लेटिन भाषा का शब्द डिस्ट्रिक्ट से लिया गया है, ठीक है, लेटिन भाषा के शब्द डिस्ट्रिक्ट से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है किसी उद्देश्य विशेष के लिए किया गया प्रादेशिक विभाजन। जिला प्रशासन के अंतर्गत जो प्रादेशिक विभाजन जो है वो किया जाता है जिससे कि किसी विशेष उद्देश्य की प्राप्ति हो सके। अब हम देखेंगे कि जिला प्रशासन के अंतर्गत कौन-कौन से पदाधिकारी जो है वो आते हैं। तो सबसे निम्न स्तर पर पटवारी आता है, उसके बाद तहसील में तहसीलदार आता है, उसके बाद उपखंड अधिकारी आता है और उसके बाद आता है जिला कलेक्टर। जिला कलेक्टर जो है, जो सबसे उच्चतम इकाई जो है वो मानी जाती है जिला प्रशासन के अंतर्गत, ठीक है। उसके बाद देखिए, जिला प्रशासन राज्य की वह क्षेत्रीय इकाई है जो राज्य के कार्यों को व्यवहारिक स्तर पर मूर्त रूप प्रदान करता है। अब जिला प्रशासन के अंतर्गत बहुत सारी बातें जो हैं वो लिख दी जाती हैं, लेकिन उनको व्यवहारिक रूप जो है वो कैसे प्रदान किया जाए है, इसी उद्देश्य के लिए यह बनाया गया है, जिसमें निम्न स्तर से लेकर उच्च स्तर तक कैसे प्रशासनिक अधिकारी कार्य करते हैं, तो यह हमें जिला प्रशासन के अंतर्गत मालूम होता है। हमारे संविधान में जिला शब्द का उल्लेख जो है वो तीन बार किया गया है। अनुच्छेद 233 के अंतर्गत जिला न्यायाधीश, अनुच्छेद 243 के अंतर्गत जो कि पंचायती व्यवस्था की जब हमने बात की थी तो वहां जिला परिषद शब्द का प्रयोग किया था। अनुच्छेद अनुसूची 6 के अंतर्गत स्वशासी जिलों का, तो जिला शब्द का प्रयोग तीन बार हुआ, अनुच्छेद 233, 243 और अनुसूची 6 के अंतर्गत। राज्य के सचिवालय, निदेशालय और तहसील गांव की समन्वय कड़ी कौन है? जिला प्रशासन। यानी जिला प्रशासन जो है वो मध्यस्थ का कार्य करती है, मीडिएटर का कार्य करती है तहसील और गांव के बीच में। राज्य के सचिवालय, निदेशालय, तहसील और गांव के बीच में कौन आता है? जिला प्रशासन, जिसके अंतर्गत कार्य जो है वो सुचारू रूप से कार्य होते हैं। इसका कार्य विशेषकर क्या होता है? राजस्व इकट्ठा करना, रेवेन्यू इकट्ठा करना और आंतरिक शांति व्यवस्था को बनाए रखना, ठीक है। तो जब हम बात करते हैं जिला कलेक्टर की, तो जिला कलेक्टर का जो मेन कार्य होता है वो क्या होता है? आंतरिक शांति व्यवस्था को बनाए रखना, ठीक है। केंद्र सरकार के विभागों जैसे रेलवे, डाक और दूरसंचार कार्यालयों का जो सामूहिक स्वरूप है वो क्या है? जिला प्रशासन। अब हम देखेंगे कि राजस्व प्रशासन का जो सर्वोच्च अभिकरण है, जो एजेंसी है, वो है राजस्व मंडल, जो कि हमारी कहाँ है, अजमेर में। इसका मतलब क्या है कि जो भी रेवेन्यू इकट्ठा होता है तो उस प्रशासन में जो सर्वोच्च एजेंसी है, सबसे बड़ी एजेंसी है, वो राजस्व मंडल है। यानी जितने भी जिले होते हैं वो चाहे वो पटवारी से नायब तहसीलदार के पास, तहसीलदार, उसके बाद फिर तहसीलदार के पास, उपखंड अधिकारी के पास, फिर जिला कलेक्टर के पास, उसके बाद संभागीय आयुक्त के पास और अंत में जाके राजस्व मंडल अजमेर में जाकर इकट्ठे किए जाते हैं और वहीं पर इनका सबका कलेक्शन होता है। तो यदि क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि राजस्व प्रशासन की सर्वोच्च जो एजेंसी है वो कौन सी है, तो वह है हमारी अजमेर में राजस्व मंडल के नाम से, ठीक है। और उसके बाद है नीचे संभागीय आयुक्त राजस्व मंडल। तो जो जिला कलेक्टर होता है, जिले का जो कलेक्टर होता है, जो कि जिला प्रशासन के अंतर्गत उच्चतम इकाई है, इसके ऊपर भी यानी ये जो कलेक्शन करता है वह संभागीय आयुक्त राजस्व मंडल को प्रदान करता है और इसके ऊपर है राजस्व मंडल। तो ये चीजें आपको अभी धीरे-धीरे सब समझ में आ जाएंगी। चलिए निम्न स्तर पर सबसे पहले हम बात करेंगे कि जब गांव में हमारा कौन होता है, पटवारी, जो कि राजस्व एकत्रित करने का कार्य करता है। इसके अलावा इसके और भी कई कार्य होते हैं, लेकिन मेन कार्य जो है वो राजस्व से संबंधित होता है। उसके बाद भू अभिलेख सर्कल में, यानी कि जो भी हमारी भूमि का जो रिकॉर्ड करने वाला इंस्पेक्टर होता है, जिसे गिरदावर कहते हैं, यह पटवारी के ऊपर होता है। उसके ऊपर उप तहसीलदार, जो कि जहां पर नायब तहसीलदार होता है, तहसील के अंतर्गत तहसीलदार होता है, उपखंड के अंतर्गत उपखंड अधिकारी जिसे हम एसडीएम कहते हैं, और उसके ऊपर सर्वोच्चतम यानी उच्चतम इकाई, सॉरी सर्वोच्चतम नहीं उच्चतम इकाई जो है वो जिला, जिसमें कलेक्टर होता है, ठीक है। और कलेक्टर के ऊपर यदि बात करें हम तो इसके कलेक्टर जो है वो किसके अंतर्गत आएगा, संभागीय आयुक्त के अंतर्गत आएगा। और उसके बाद सर्वोच्च इकाई जो है, सर्वोच्च एजेंसी, वो है राजस्व मंडल। तो ये आपको इसी तरीके से याद करनी होगी। तो आप मेरे साथ ही इसको याद करिए कि निम्न स्तर से लेकर उच्च स्तर तक कैसे आप याद करेंगे कि गांव में पटवारी, उसके बाद गिरदावर, फिर नायब तहसीलदार, फिर तहसील में तहसीलदार, फिर उपखंड अधिकारी यानी एसडीएम, उसके बाद जिले में जिला कलेक्टर, जिला कलेक्टर के ऊपर जो है वह है संभागीय आयुक्त, और उसके बाद है राजस्व प्रशासन की सर्वोच्च अभिकरण यानी सर्वोच्च एजेंसी राजस्व मंडल अजमेर में। अब हम इनको एक एक करके पढ़ेंगे कि जिला कलेक्टर के क्या-क्या कार्य होते हैं प्रशासनिक अधिकारी के तौर पर, दंडनायक के रूप में, जिला अधिकारी के रूप में। चलिए, जिला कलेक्टर इस पद का गठन जो है वो सत्रह में वॉरेन हेस्टिंग्स द्वारा किया गया था, ठीक है। जिला कलेक्टर पद का गठन जो है वो सबसे पहले सत्रह में वॉरेन हेस्टिंग द्वारा किया गया था। भारत के सबसे पहले जिला कलेक्टर, अब ये क्वेश्चन जो है वो आपके पहले पूछा जा चुका है। भारत के प्रथम जिला कलेक्टर, ये पटवारी में ही एग्जाम में पूछा गया था, रॉल्फ सेल्डन, ठीक है। चलिए मेरे साथ कहिए, भारत के प्रथम जिला कलेक्टर जो है वो रॉल्फ सेल्डन। प्रथम जिला कलेक्टर कौन? रॉल्फ सेल्डन। तो इनका कार्य क्या था उस वक्त? राजस्व एकत्रित करने के लिए ही इन्हें जिला कलेक्टर जो है इस पद पर बैठाया गया था। तो भारत के प्रथम जिला कलेक्टर जो कि राजस्व एकत्रित करने के लिए कौन थे? रॉल्फ सेल्डन। उसके बाद है प्रशासनिक अधिकारी के रूप में जिला कलेक्टर के क्या कार्य होते हैं? तो प्रशासन यानी कि कानून व्यवस्था। तो प्रशासनिक अधिकारी के रूप में यहाँ पर जो कीवर्ड दिया है पोस्ट कॉर्बॉप, इस तरीके से ये कार्य करता है। सबसे पहले ये करता है प्लानिंग, यानी जिला स्तर पर नियोजन का कार्य है इसका। ऑर्गेनाइजिंग यानी सेवाओं को संगठित करना, स्टाफिंग कार्मिकों को व्यवस्था करना यानी जो भी कार्मिक हैं उनकी व्यवस्था करना, डायरेक्टिंग कार्मिकों को निर्देशन देना, कोऑर्डिनेटिंग विभिन्न इकाइयों के मध्य समन्वय बैठाना, रिपोर्टिंग करना, जिला प्रशासन की रिपोर्ट किसको भेजना, सरकार को भेजना, बजटिंग करना, वित्त की जो व्यवस्था है वह है, और इवैल्यूएशन, अंत में क्या करना, मूल्यांकन करना। तो पहले जो ई वर्ड है, ये जो ई है यानी इवैल्यूएशन, ये नहीं था, लेकिन ये बाद में इसे जोड़ा गया। तो आपको तो याद करना है पोस्ट कॉर्प, इसी से आपको याद हो जाएगा। पी से प्लानिंग, ओ से ऑर्गेनाइजेशन, एस से स्टाफिंग, डी से डायरेक्टिंग, एस सी ओ से कोऑर्डिनेटिंग, आर से रिपोर्टिंग, बी से बजटिंग और ई से इवैल्यूएशन। तो ये है प्रशासनिक अधिकारी के रूप में जिला कलेक्टर। अब देखिए, इसे जिला कलेक्टर को सरकार की आंख, कान या बाहों की भांति कार्य करने वाला भी कहा जाता है। तो सरकार की आंख, कान और बाहों की भांति कार्य कौन करता है? जिला कलेक्टर। अब जिला कलेक्टर जो है इसे हम जिला अधिकारी भी कहते हैं और जिलाधीश भी कहते हैं। कंफ्यूज नहीं होना है, ये तीनों नाम एक ही है, जिला कलेक्टर, जिलाधिकारी और जिलाधीश। उसके बाद नेक्स्ट है जिला कलेक्टर के रूप में। तो जो जिलाधिकारी है, जिलाधीश है, जिसे हम जिला कलेक्टर कहते हैं, तो यह अपने पद के रूप में कार्य कैसे करता है? ये राजस्व प्रशासन का मुखिया है यह जिला स्तर पर। राजस्व न्यायालयों की निगरानी करना इसका कार्य है। तहसीलदारों के आदेशों के विरुद्ध जो भी अपील होती है उनकी सुनवाई करना इसका कार्य है। जिला राजकोष पर नियंत्रण करना, ये सभी कार्य जो है वो जिला कलेक्टर के रूप में इसके होते हैं। जिला दंड नायक के रूप में जिलाधीश, जिले में शांति सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखना, जिला स्तरीय पुलिस प्रशासन का मुखिया पुलिस अधीक्षक के माध्यम से जिला पुलिस तंत्र पर नियंत्रण रखना, धारा 144 के तहत शांति भंग के मामलों की सुनवाई करना, हथियार, गोला बारूद आदि पर नियंत्रण, ये किसके कार्य हैं? जिलाधीश।
या जिला कलेक्टर के कार्य हैं। जिला विकास अधिकारी के रूप में जिला आयोजना समिति की अध्यक्षता करना। जब ये जिला आयोजन समिति की अध्यक्षता करेगा तब इसे जिला कलेक्टर कहेंगे। जिला ग्रामीण विकास अभिकरण, जिला ग्रामीण विकास अभिकरण जिसे हम डी आर डी ए कहते हैं, इसका अध्यक्ष जो है वो जिला प्रमुख होता है। अब यहाँ पर देखिए, यहीं पर कंफ्यूजन करने वाली बात हो जाती है कि जब एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि जिला ग्रामीण विकास अभिकरण डी आर डी के का मुखिया कौन होता है, तब हम कंफ्यूज होकर जिला कलेक्टर को कर देते हैं। लेकिन याद रखना है कि जिला ग्रामीण विकास अभिकरण का अध्यक्ष है जिला प्रमुख, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी है वो है जिला कलेक्टर। अध्यक्ष कौन है? जिला प्रमुख। समन्वयक के रूप में जिला कलेक्टर जिला प्रशासन एवं राज्य सरकार के मध्य समन्वयक का कार्य करता है। तो ये तो हम जानते ही हैं कि जो भी प्रशासन है जिला में और राज्य के बीच में, राज्य सरकार के बीच में जो कड़ी का कार्य है वो करता है जिला कलेक्टर। आपदा निवारक अधिकारी के रूप में जो भी आपदाएँ हो जाती हैं, संकट आ जाते हैं, बाढ़, भूकंप, अकाल, महामारी, ओलावृष्टि, युद्ध, सांप्रदायिक दंगे, तो यहाँ पर भी जिला कलेक्टर की अहम रोल होता है। आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत इसे शामिल किया गया है। अब हमने जिला कलेक्टर को पढ़ा, उसके बाद जो सेकंड अधिकारी था वो था उपखंड अधिकारी, ठीक है। अब उसकी क्या भूमिका होती है, जिसे हम एसडीओ या एसडीएम भी कहते हैं, तो इसका कार्य होता है भू राजस्व अधिकारी के रूप में, पटवारी, कानूनगो व भू अभिलेख निरीक्षक पर नियंत्रण, उपखंड क्षेत्र में शांति व्यवस्था बनाए रखना, भू राजस्व संबंधी विवाद का निस्तारण और बीपीएल गणना करवाना। अब यहाँ पर देखिए, बीपीएल गणना करवाना ये कार्य किसके होते हैं, तो अब हम यहाँ पर क्या कर देते हैं, तहसीलदार, ठीक है। याद रखना है कि जो एसडीएम है यानी बीपीएल की जो गणना कराने का कार्य है वो एसडीएम का होता है, उपखंड अधिकारी का होता है। थर्ड नंबर पर है तहसीलदार। अब जो तहसीलदार है उसकी क्या-क्या रोल होता है, उसकी क्या भूमिका होती है जिला प्रशासन के अंतर्गत, भू राजस्व एवं लगान का निर्धारण तथा भू राजस्व का एकत्र करना, ठीक है। अब तहसीलदार का जो मेन कार्य है वो वो मेन कार्य जो है वो केवल ये है, भू राजस्व का एकत्र करना, ठीक है। भू राजस्व का एकत्र करना किसका कार्य है, तहसीलदार का कार्य। और जिला कलेक्टर का कार्य उसका भी इससे संबंधित है राजस्व को एकत्रित करने से, लेकिन उसका सबसे अहम रोल है जिला में प्रशासन संबंधी कार्य को बनाए रखना, कानून व्यवस्था को बनाए रखना। वहीं तहसीलदार का मुख्य कार्य है भू राजस्व का एकत्र करना। दंड नायक के रूप में दोषी व्यक्ति को छह माह की सजा या दो सौ रुपए जुर्माना करने का अधिकार, तहसील में स्थित उप राजकोष की रक्षा व नियंत्रण, पशु गणना करवाना, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र आदि जारी कराना। अब ये तो हमें पता है क्योंकि जब हम जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र बनवाते हैं तो हम सबसे पहले कहाँ जाना होता है हमें, तहसील में, ठीक है। सहायक पंजीयन अधिकारी के रूप में निर्वाचक नामावलियां तैयार करवाना।
पटवारी के रूप में, अब पटवारी के रूप में जिला प्रशासन के अंतर्गत जो निम्न स्तर की इकाई है पटवारी, ये कैसे कार्य करती है? राजस्व प्रशासन का निम्नतम परंतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण पद है। भूमि संबंधी दस्तावेज, नक्शे, रजिस्टर का रख रखाव, भू राजस्व को एकत्र करना व तहसील मुख्यालय में जमा करवाना। अब देखिए, यदि एग्जाम में पूछा जाता है कि भू राजस्व को एकत्र करना, तो हमने यहाँ पर देखा था भू राजस्व का एकत्र करना तहसीलदार का कार्य होता है, तो आपको तहसीलदार ही टिक करना है, ठीक है। लेकिन पटवारी का कार्य होता है कि जो भू राजस्व है उसको एकत्र करके तहसील जो मुख्यालय है वहां पर जमा करवाना। सिंचाई कर, तकावी, जुर्माना, ऋणों की वसूली करना, भूमि सुधार जैसे हदबंदी, चकबंदी का सफल क्रियान्वयन करना, अकाल, बाढ़, महामारी आदि में जन हानि, पशु हानि व फसलों की हानि का ब्यौरा तहसील कार्यालय में प्रस्तुत करना, कहाँ का? उस गांव का जहाँ का वो पटवारी है, और राहत प्राप्त करवाना। ग्राम सभा की बैठकों में उपस्थित रहना और ग्राम पंचायतों को सहयोग करना। ग्रामीण विकास की विभिन्न योजनाओं जैसे 20 सूत्री कार्यक्रम, निर्धूम यानी कि बिना धुआं वाला चूल्हा योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, पल्स पोलियो योजना आदि में वीडियो का सहयोग करना, ठीक है। पशु गणना, जनगणना, आर्थिक गणना और निर्वाचन में सहायता करना, ये सभी कार्य पटवारी के होते हैं। तो अब आपको कंफ्यूजन नहीं होगा कि पटवारी के क्या कार्य होते हैं, तहसीलदार के क्या कार्य होते हैं। चलिए, तो इसी तरीके से हमारा एक और टॉपिक जो है वह रह जाता है, तो उसे हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे और आपकी कंप्लीट पॉलिटी हो जाएगी। आपका एक भी चैप्टर जो है वो अब नहीं रहेगा, ठीक है। तो तो इसी तरीके से फुल मोटिवेशन के साथ तैयारी करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हमारे पॉलिटी के लास्ट टॉपिक के साथ। Thank you.